श्री गणेशाय नमः। नमस्कार मित्रों, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल GYAN GANGA में। हिंदू पंचांग के अनुसार जितिया व्रत अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की सप्तमी से लेकर नवमी तिथि तक मनाया जाता है। ये व्रत तीन दिन तक चलता है। इस निर्जला व्रत को विवाहित माताएं निर्जला रखकर अपनी संतान की सुरक्षा के लिए करती हैं। ये व्रत तीन दिन तक किया जाता है, जिनमें से पहले दिन को नहाए खाए कहते हैं। जितिया व्रत वर्ष 2020 में 10 सितंबर 2020 को है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जितिया व्रत की प्रमुख तिथियां तथा उनकी विधियों के बारे में। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। नहाए खाए का पर्व ये 9 सितंबर 2020 दिन बुधवार को मनाया जाएगा। सप्तमी तिथि का प्रारंभ होगा 7 सितंबर की रात बारह बजकर दो मिनट पर और समाप्ति होगी 9 सितंबर की सुबह दो बजकर पाँच मिनट पर। इस दिन जितिया व्रत का पहला दिन कहलाता है। इस दिन से व्रत का शुरुआत होती है। इस दिन महिलाएं नहाने के बाद एक बार भोजन करती हैं। इस व्रत को करते समय केवल सूर्योदय से पहले ही खाया पिया जाता है। सूर्योदय के बाद आपको कुछ भी खाने पीने की सख्त मनाही होती है। जितिया व्रत का दूसरा दिन खुर जितिया कहलाता है। ये 10 सितंबर 2020 दिन गुरुवार को है। अष्टमी तिथि का प्रारंभ होगा 10 सितंबर की सुबह दो बजकर पाँच मिनट पर और समाप्ति होगी 11 सितंबर की सुबह तीन बजकर चौंतीस मिनट पर। ये जितिया व्रत का दूसरा दिन होता है। इस दिन महिलाएं निर्जला व्रत करती हैं। ये दिन विशेष होता है। जितिया व्रत का तीसरा दिन जितिया व्रत का पारण किया जाता है। ये 11 सितंबर 2020 दिन शुक्रवार को है। नवमी तिथि का प्रारंभ होगा 11 सितंबर की सुबह तीन बजकर चौंतीस मिनट पर और समाप्ति होगी 12 सितंबर की सुबह चार बजकर उन्नीस मिनट पर। ये jivitputrika vrat का अंतिम दिन होता है। जितिया व्रत में कुछ भी खाया या पिया नहीं जाता, इसलिए ये निर्जला व्रत होता है। व्रत का पारण अगले दिन प्रातःकाल किया जाता है। इसके बाद आप कैसा भी भोजन कर सकते हैं। जितिया या jivitputrika vrat की पूजन विधि इस प्रकार है। अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को प्रदोष काल में माताएं जीमूतवाहन की पूजा करती है। माना जाता है कि जो महिलाएं इस व्रत की पूजा पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करती हैं, उन, उन्हें पुत्र को दीर्घायु और हर प्रकार के सुख की प्राप्ति होती है। पूजन के लिए कुशा से निर्मित प्रतिमा बनाई जाती है। उसके बाद रोली अक्षत अर्पित करके फल फूल चढ़ाकर धूप दीप जलाकर विधिवत पूजा अर्चना की जाती है। साथ ही मिट्टी और गाय के गोबर से चील और सियारिन की भी प्रतिमा बनाई जाती है।
इस जिसके माथे पर लाल सिंदूर का टीका लगाया जाता है और पूजन के बाद जीवित पुत्र की कथा सुनी जाती है। कहा जाता है कि जो महिला इस व्रत को पूरे विधि विधान के साथ करती हैं, उनके पुत्र को आरोग्य, सफलता, समृद्धि और दीर्घ आयु की प्राप्ति होती है। तो ये थी जानकारी jivitputrika vrat की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।